जैशिरम दोस्तों स्वागत है आप से विकाद क्रिशन क्लासेज में तो दोस्तों जो यहाँ पर उद्यान वाले विद्यार्थी है अभी तक काफी परेशान में दिख रहे हैं थोड़ा सा उनके लिए एक अच्छी खबर भी है और अच्छी खबर क्या है उससे पहले हम डिस ओन में सभी अभ्यर्थी उपस्तित हो जाये देरादन में कल 20 बजे कल मतलब दोस्तों दिनांख erzählt जनवरी ठीक है 2030 चल रहा है तो मैं आप सभी को फिर से बोला चाहूंगा 28 जनवरी यानि कल सभी अभ्यर्थी उपस्तित हो जाए और आज क्या हुआ क्या नहीं इसका आप सभी का जो मैसेज आ रहे है ग्रूप में भी तो आप सभी से हम आज बताना चाहेंगे कि आज की इस्तिति क्या रही तो जैसा कि दोस्तो कल कहा गय आज सभी लोग मिलने हैं तो देरादुन के जितने भी अभ्यर्थी थे आज आये थे और मैं बता दू बहुत ही गर्व के साथ आप सभी को कि देरादुन के आठ या दस अभ्यर्थी ही आज होंगे दस मैं इसलिए गिना रहा हूं क्यूंकि एक दो अन्य थे जो होटी कर से नहीं थे अन्य था दोस्तों शायद आठ अभ्यर्थी आज मिले थे और इतनी भारी जनसंख्या में मुझे लगता है कि होटी कल्चर का जो अध्याचन है कि स्त्रों से लोग अपना बढ़ चड़ कर हिसा ले रहे हैं ग्रूप में इतने सारे अभ्यर्थी है कितना करते हैं तो उसके सिवाये दोस्तों हम बात करेंगे आज क्या हुआ तो आज की जो इस्थिति है उमीद करेंगे वो कल की इस्थिति ना रहे तो इसलिए दोस्तों मैं फिर बोल रहा हूं परेड गराउंड में दस बजे कल मिल जाईए सभी लोग ठीक है दोस्तों परेड ग और उन्होंने कहा है कि हम सभी जितने भी छात्र कल उपस्तित होते हैं सभी वहां से विभाग की और हाला कि विभाग में कल छुटी रहने वाली है लेकिन उनका जो मैं मकसद रहने वाला है वो है विभाग के जो मंत्री है हमारे गणेश जोशी जी उनसे मुलाकात का रहने वाला है तो कल दोस्तों सभी छात्रों से निवीदन है जादा से जादा संख्या में आए और जो विभाग के मंत्री है उनसे मिलना हो जाएगा और अगर कुछ ऐसा इस्थिती उत्पन होता है कि मुख्यमंत्री से पुनहों मिलने का मौका मिलता है हाला कि सबसे बड़ा धन्यवाद हम करना चाहेंगे हमारे जो बेरोजगार संग के अध्यक्ष है जो बेरोजगार की आवाज है उनका बोबी पौार जी और बड़े भाई है हमारे इनका हमेशा से बेरोजगारों के परती जो अपना जज़बा है स्वेम से कारे में लगे रहते हैं एक बार बोलने पर उनका पूर्ण रूप से क्या है योगदान रहता है बेरोजगारों के परती तो देखते हैं दोस्तों उन्होंने क्या प्रेस नोट निकाला है आज दिनांग 27 जनबरी 2023 को खरिदवार SSP श्री अजय सिंग जी के द्वारा उत्राखन बेरोजगार संग के परती मंडल को सचवाले इस्तित मुख्यमंत्री कारेवाल में माणिय मुख्यमंत्री जी से मिलव वर्तमान घटना करम को देखते हुए उत्राखन बेरोजगार संग के परती निधी मंडल ने विभिन बिंदो पर माननीय मुख्यमंत्री जी से चर्चा की साथी साथ सभी बिंदो पर आउशक कारवाई के लिए निविदन किया जिसमें कि सक्त नकल रोधी कानून नकल्चो परवक्ता भरती पुलीस भरती शारिक परिक्षा सहीत जाच के निविदन किया साथ ही 30% महिला 36 आरक्षण की इस्थिटी को सपष्ट करने के लिए निविदन किया सिंचाई बिवाग के 228 पदो के उगतिमान भरती में जोडने है तुम मांग रखी और दूसरा है दोस्तो उद्यान विवाग परकिरिया वापस लेगे अध्याचन को यथा इस्थिती रखने की साथ ही असिस्टेंट प्रोफिसर भरती परकिरिया API स्कोर पदती को हटाने की बात रखते हुए कई अन्य बिद्दो पर चर्चा हुई तो दोस्तो जो हमारे यहाँ पर बेरोजगार संग का परती निदी मंडल है वो गया था और उन्होंने बात कहिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं उद्यान की भरती परकिरिया में वापस ले अध्याचन को यथा इस्थिती रखने के संदर में तो यह कहा गया दोस्तो औ और इसका आपको मैं दिखा देता हूँ बेरोजगार संग बोवी पॉगार जी ने यह आप देख सकते हैं सिगनेचर के साथ इन्होंने उद्यान विवाग में पूर में जारी विग्यप्तियों के संदर में अपनी एप्लिकेशन दी है किस से मुख्यमंत्री जी से तो इसी तरो हमारे समर्थन में रहने के लिए निरंतर निवेदन करते रहना चाहिए सभी व्यक्तियों को और दूसरी दोस्तों मैं फिर से बोलना चाहता हूँ कल दस बजे आप सभी को आना है और जरूर आना है जितना हो सकता है क्यूंकि अब हमारे पास एक अध्याचन है ज आपके छेतर के विदायक है आप उनके पास भी जा सकते है अपने जो छेतर के विदायक है उनसे भी एक कन्फरमेशन के रूप से आप जो निदेशक है जो खास जहां तक हमें जानकारे मिल रही है निदेशक सहाब जी का पस्ट रूप से कहना था कि जो बायोजी वाले है उन्हें ABC नहीं आती सबसे पहले तो हम उन्हें मिले नहीं अभी तक वरना हम जरूर उनसे एक बात कहते कि जो बायो वाले स्टुडेंट है क्या वो बिना परिक्षा के आपके वहां जॉइनिंग करने आए है हम यहां पर इसलिए मांग करने आये है क्योंकि आप जो निदेशक थे आपने बायो लोजी शेक्षिक अहरता लिखी थी और जिस कारण हमने वो फॉम भरा और जब हमने फॉम भरा तो हम दो वर्ष से उसकी त्यारी भी कर रहे है और यह जो समय है हम यह नहीं बोल रहे हैं कि तुम हम सब को डालो बिल्कुल भी नहीं जो 181 सीट होगी उसमें बायो के साथ साथ एगरी कल्चर के भी है होटी कल्चर के भी अगर उन 181 सीट में होटी कल्चर और एगरी कल्चर के अभ्यरती हमसे ज़्यादा तेज है हमसे ज़्यादा माक्स लाते है तो उनका स्वागत है चाहे हम बायो वाले एक भी बच्चा जोईन ना हो पाए अगर हमें कुछ नहीं आता है तो हमें कोई जरुवत नहीं है हम इसमें ये नहीं बोलेंगे आपने हमें क्यों नहीं रखा क्यूंकि उसमें first troop से कहा गया है कि ये agriculture वाले भी भर सकते हैं अगर नहीं भी भर सकते हैं आप उनके लिए भी इसको open कर सकते हैं इतना हम मान सकते हैं लेकिन जो 181 ये post है इसमें अगर bio का नाम नहीं आता है तो हम कह चुके हैं पहले भी हम शांती से नहीं बैठने वाले जल्ली जल्ली तो नहीं मानने वाले क्योंकि यहां पर फ़र्ष्ट बात है जो अभियर्ती है वे अभियर्ती जो डेड़ साल से दो साल से त्यारी कर रहे है क्या उनके समय की कोई value नहीं है अगर value है तो फिर इस तरों से क्यों कहा जा रहा है कि जो बायो वाले student है उन्हें ABC तक नहीं आती बायो वाले student हो एगरिकल्चर वाले student हो या फिर होटी कल्चर वाले student हो जो भी जिस भी विशे से अपना BAC क्या है वो students apply करेंगे और उसके बाद जो श्रैणी में उकताएगा जिने जादा ज्यान होगा वही इस पे शीट पे अपनी योगता शिद्ध करेगा तो ये उनके ज्यान के अधार पर शिद्ध क्या जाएगा बाकी इसमें जो ट्रैनिंग होती है क्या इतना भी नहीं सिखा पाते ट्रेनिंग में कि वो अच्छे से कार्य कर सके तो ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बाते है ये हवाई बाते है जो उन्हें लग रहा है कि इन बातों से वो बायो वालों का हक छीन लेंगे ये सिर्फ और सिर्फ हक छीनने की बात है दोस्तों हमारा जो दो साल से समय छीना गया ह उसी की बात है और सिर्फ और सिर्फ लुभावने के लिए ये जो पहले अभ्याचन दिया गया था हम इसका कड़ा बिरोध करते हैं, कड़ी निंदा करते हैं और मुख्यमंत्रे सहाब से हमने ये रिसीविंग लिया है और और भी जरुवत पड़े हम फिर से मुख्या मंतरे साब के पास जाएंगे हम गणेश जोशी जी के पास जाएंगे हम अन्य जो भी अपने छेत्र के विधायक हो उनके पास भी जाएंगे और उनसे कहेंगे कि किर्प्या करके ये जो 181 पद है इसमें बायो वालों को परिख्या में बैठने का पूरा पूरा अधिकार दिया जाना चाहिए तो ये दोस्तों आप सभी के लिए भी एक चितावनी है कि आप से हक छीना जा रहा है और आप शांत बैठे है जादा से जादा दोस्तों 300 स्टुडेंट लेब असिस्टेंट में और 300 स्टुडेंट फोरेस्टर में स्लेक्ट होने है उसके बाद के स्टुडेंट से वो कहा जाएगे अगर 300-600 में 200 स्टुडेंट और एड हो जाते है पहले जो वीडियो की भरती होती थी उसमें भी साइस मागा जाता था लेकिन अब इसमें भी आर्स रखा गया है जब आर्स के अभियरती ये चीजे फॉरेस्ट गार्ड में सब कुछ अच्छे से कर सकते है ट्रेंणिंग के बावजुद हम नहीं कह रहें कि ये पद स्रफ साइसी वालों के लिए जये हमें कोई दिकत नहीं है हम इसको फॉर्म को भर सकते हैं तो कोई दिकत नहीं है अगर साइंस और आट सौ आले पढ़ने में तेज है तो वो इस पत के हकदार है क्योंकि सरकाल ने ये उन्हें विभाग दिया है और अगर आपको संचोधन करना है तो आपको ये संचोधन या तो पहले करना चीए था जब विग्यप्ती नहीं आई थी और अब विग्यप्ती आ चुकी है तो ये अगर आपको करना है आप अगली विग्यप्ती पे कर सकते है इस विग्यप्ती पे आप हमारा समय और हमारा हक नहीं छीन सकते है तो दोस्तों वीडियो को जादा से जादा शेयर करना जिससे की जादा से जादा अभ्यर्थी कल दस बजे परेड ग्राउंड में उपस्तित हो मैं फिर कह रहा हूँ ये आपकी लड़ाई है अगर इस पर आप ही उपस्तित नहीं दर्ज करेगे तो हमारे जो अध्यक साब है वो तो अपनी और से पूर्ण रूप से महनत कर रहे है लेकिन अगर हम सब ही खड़े नहीं होगे दोस्तों तो बात कैसे बनने वाली है इसके अलावा अन्यम बुद्धो पर भी उन्होंने स्पष्ट बात की थी जो ये 228 पद है इस पर भी इन्होंने स्पष्ट रूप से बात कही थी मुख्यमंत्रे जी से तो इनके लिए भी बहुत शुपकामनाय है इनका जो मेहनत है अपना समय 126 दिन इन्हें हो चुके है 126 दिनों में इन्होंने इतने अच्छे से पूरा अंशन बनाये रखा जबकि जो इनकी स्ट्रेंथ है दोस्तो मैं बता दू इनकी स्ट्रेंथ 3,000 है और जो बायोजी वाले स्ट्रेंथ हैं उनकी 30,000 से भी ऊपर जाती है तो क्या होगा दोस्तो जो 30,000 मैंसे सिर्फ और सिर्फ 8 आ रहे है और तीन हजार मैंसे इतने स्ट्रेंथ आ रहे है लगबग लगबग सभी स्टुडेंट्स उपस्तित हो रहे हैं जो नहीं हो रहे हैं वो भी अपना समर्थन पूर्ण रूप से कर रहे हैं क्योंकि उन्हें मना किया जा रहा है कि आप अभी अंचन में नहीं आईए आप कुछ दिन बाद आईए अभी जो है वो अंचन करेंगे तो ये दोस्तो एक जूटता की बात है इसलिए मैंने ये एक्जामपल आपके सामने रखा बाकि आप सभी की अपनी इच्छा है आप अगर नहीं आते है तो दोस्तो नुकसान सिर्फ और सिर्फ आपका होने वाला है अगर मेरे एक से क्या होगा वाले स्टुडेंट है तो मैं आप सभी को फिर से बताना चाहता हूँ आपके एक के आने से ही यहाँ पे बात आगे बढ़ने वाली है अन्याथा यह बात आगे नहीं बढ़ेगी एक अध्यक्ष सहाब जो है हमारे बोवी पौार जी वो भी कितना करेंगे इसके लिए दोस्तो आप सभी को आना आउशक है तो मैं फिर बोल रहा हूँ आप जरूर आए दोस्तो कल्प्रेट ग्राउंड में और जुगरान जी के नेतरितों में और हमारे बोवी पौार जी के नेतरितों में आप सभी लोग आगे बढ़े और मुख्यमंत्री तक ये बात जा चुके है दोस्तों इसी तरों से आगे ये बात बढ़नी है जब आप सब जब इस पर अपना समर्थन देंगे अपना हक मांगेगे हम किसी से कोई जबर्दस्ती नहीं कर रहे है हमें जब पहले बताया गया कि तुम्हें बाइलोजी के साथ एडमिशन लेकर इस फॉर्म को भरना है तो हमने ये फॉर्म भरा था अन्य था हम ये फॉर्म नहीं भरते तो आज के लिए दोस्तों इतना ही बाकी दोस्तों बने रहे हैं वे अभ्यर्थी जो बिलकुल दूर दराज की छेतर में नहीं आ सकते वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है अगली अपडेट के लिए बाकी दोस्तों मुझे लगता है जरुवत नहीं पढ़नी चाहिए कि हम अपडेट वीडियो के माद्यम से दे जरुवत ये होनी चाहिए कि